नमस्कार दोस्तों मैं संदीप और आज की से बीटिव में आप लोग को किसी भी फोन में डिजिटाल माइक लगाने का एक नया ट्रिक दिखाऊंगा जैसे कमपानी की तरफ से माइक लगा हुआ मिलते हैं वैसे ही आप लोग माइक लगा पाएंगे और इसके लिए आपको कोई जामपार और का भी जुरूरत नहीं होगी दोस्तों ये ट्रिक 100% वर्किंग है इस ट्रिक को आप सभी कमपानी की फोनों में यूज़ कर सकते हो जिसके अंदर डिजिटाल माइक है और इस ट्रिक को मैं बहुत दिन से यूज़ करके आ रहा हूँ तो चले इस तो पहले फोन को कुईकली ओपन कर लेते हैं अभी हम ओल्ड डिजिटाल माइक को यहां से रिमूप करेंगे और इसको रिमूप करने के पहले इस एरिया के आसपास अगर कोई प्लास्टिक या भी कोई भी कॉम्पोनेंट है उसको हम की सिल्बा टैप की मदस्थी कवर अप करेंगे और उसके बाद खराब माइक को रिम खराब माइक को हम यहां से रिमूप कर दिया है और अब यहां जहां पर माइक था उस एरिया को अच्छी से डी सुल्डर ओएक के मदस्थ से क्लिन कर लेंगे इससे पहले हम यहां पर थोड़ा सा फ्लाक स्पेस्ट लगा देंगे माइक की सभी पॉइंट डी सुल्ड हो चुका है और अब यहां इस जगा को अच्छी से क्लिन कर लेंगे दिखे जहां पर माइक था उसकी सभी पॉइंट को आपको इस तरह अच्छी से क्लिन कर लना है दोस्तो प्लीज यहां से विडियो को कंप्लेट देखे ने तो आप लोग इस ट्रिक को समझ भी नहीं पाएंगे और आप माइक को भी खरब करेंगे तो अब यहां में एक नया माइक लेंगे और माइक की जो पॉइंट से उसको रिबॉल करेंगे तो माइक की पॉइंट को किस तरह रिबॉल करना है मैं आपको वो भी दिखाता हूं देखे मैं यहां से एक नया माइक ले लिया और आप हम इसकी जो पॉइंट से देखे मैं आपको यहां पर दिखाता हूं यह जो तीन पॉइंट है इसको हम रिवॉल करेंगे ठीक है तो इसको किस तरह रिवॉल करना है ताकि माइक खराब ना हो वो मैं आप लोग यहां पर दिखाता हूँ तो सबसे पहले इसको हम रिवॉल कर लेते हैं उसके बाद हम इसको लगाएंगे दोस्तों इस तरह माइक को रिवॉल करने के टाइम जितना हो सके लोड टेंपरेचर पीपीडी या सोल्डर यूज करें मैं इस तरह डिजिटाल माइक को रिवॉल करने के टाइम जहातर 138 डिग्री सेल्शियास टेंपरेचर की पीपीडी यूज करता हूँ तो मैं इसको रिवोल करने के लिए इस मेकनिक का 138 डिग्री सेल्सियास पीपीटी को यूज करूँगा और इस माइक को किस तरह सेफ तरीकों से आप रिवोल कर पाएंगे वो मैं आप लोग आभी यहां पे दिखांगा देखिए यह हमारा माइक है और इस में हम अभी पीपीटी अपले करेंगे तो जुरूरत की हिसाब से हम यहापी पीपीडी अपले करेंगे दुस्तों ठीक है तो मैं यहापे थोड़ा सा पीपीडी लगा देता हूँ जितना मुझे जुरूरत है इस तरह आपको जुरूत की सबसे PPT apply करना है और आभी मैं points को revolve करने के लिए 12W की micro soldiering iron यूज़ करूंगा तो ये 12W की micro soldiering iron है इस तरह आपको mic की सभी points को revolve कर लेना है दोस्तों माइक को रिवोल करने के टाइम में आप फ्लक्स पेस्ट यूज़ ना करें ठीक है तो हमारा यहाँ पे माइक की सभी पॉइंट रिवोल हो चुका है और अब यहाँ माइक को बोट में लगा देंगे तो इसको किस तरह आपको लगाना है ताकि हमारा माइक खराब ना हो इसका मैं आपको यहाँ पे ट्रीक दिखाता हूँ दोस्तो माइक को लगाने का जो मैं आप लोग यहाँ पर ट्रीक दिखाँगा यह मेरा पार्सोनल एक्सप्रियांस है तो आपको अगर यह ट्रीक अच्छा लगे और आपका काम 100% साक्सेस होता है तो इस वीडियो को लाइक जोरूर करें और कमेंज भी कर दीजीगा और आपने अगर हमारी SSPIX नया यूटूब चेनल को सब्सक्रेब नहीं किया तो उस चेनल को भी सब्सक्रेब कर लीजीगा क्योंकि मैं उसमें भी इसी तरह वीडियो अपलोट करता हूँ और उस चीनिल का लिंक इस फीडियो के डिस्क्रिप्शन में है तो माइक को लगाने के लिए माइक जहां पे माइक था उस जगा में आपको माइक को सही पोज़न में बिठा लेना है ठीक है माइक को मैं यहां पे सही पोज़न में बिठा लिया और आभी आपको यहाँ पे एक चीज की जूरुत होगी मैं आभी आपको दिखाता हूँ इस तरह आपको एक Keypad बटन लेना है ठीक है मैं आपको दिखाता हूँ इसको आपको किस तरह लेना है और आपको इसको किस तरह यूज़ करना है वो मैं आपको सभी दिखाता हूँ तो यहां से आप विडियो को बिलकुल skip ना करें ने तो आपका जो माइक है वो damage हो जाएगा इस तरह आपको tweezer से इसको पकड़ना है और इस तरह आपको माइक की उपर रखना है माइक में आपको task नहीं करना है ठीक है माइक की just आपको थोरा से उपर रखना है और आपको hot air gun को चलाना है इसके उपर ठीक है तक कि temperature और यार माइक की सीधे उपर ना लगी और यहां पर आप temperature को 260 की आसपास रख सकते हो और यार को 3 ठीक है तो मैं यहां पर 264 temperature रखा है और यार को 3 पे और यह 5 से 10 सेगंड के अंदर अराम से बैट जाएगा ठीक है तो माइक हमारे यहां पर बैट चुका है और अभी हम इसको check करेंगे तो माइक को check करने तक विडियो में बने रही है देखते हैं माइक की sound quality तो माइक को check करने के लिए हम यहां पर एक sound record करके देखते हैं आङरा मैक विडिए में यहां पराम करेंगे आङरा माइक कि यहां इचाम हेलो, माइक टेस्ट, माइक टेस्ट देखे दोस्तो हमारा माइक यहां पर बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है और बिल्कुल यह clear output दे रहा है ठीक है तो इस तरह आप लोग किसी भी phone की digital माइक को बड़ी असान इसे लगा सकते हो बिल्कुल company जैसा तो दोस्तो आज के इस वीडियो में इतना ही मिलते है एक नए वीडियो के साथ इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद